नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। अभी bageshwar dham के महंत यानी पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने कहा है कि हम भारत को अखण्ड भारत बनाएंगे, हिंदू राष्ट्र घोषित करेंगे। तो इस पर बवाल मचा हुआ है, कई संख्या में उनके समर्थक उनके साथ हैं और कहीं ना कहीं उनका विरोध भी पूरे तरीके से किया जा रहा है। अब इस दौरान आपको बता दें, इस बयान के बाद योगी आदित्यनाथ यानी कि उत्तर प्रदेश के मुखिया, बुलडोजर बाबा और क्विक एक्शन मैन के नाम से जाने जाने वाले एक टीवी शो में पहुंचते हैं और उस वक्त जब पत्रकार उनसे सवाल करता है कि जिस तरीके से bageshwar dham के बाबा ने हिंदू राष्ट्र बनाने की बात कही है, बयान दिया है, तो उस पर क्या कहेंगे? आपको बता दें कि एक पत्रकार से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा है कि हिंदू राष्ट्र कोई मजहब या फिर कोई धर्म नहीं है। अगर हिंदू राष्ट्र की बात कही गई है तो वो किसी भी तरीके से गलत नहीं है। उन्होंने क्या कहा है मैं आपको बताती हूं। उन्होंने कहा है कि जब पत्रकार उनसे सवाल पूछ रही थी कि एक पहले तो महंत होने के नाते आप बताइए कि हिंदू राष्ट्र बनाने की बात को आप किस तरीके से लेते हैं, और दूसरा उत्तर प्रदेश के मुखिया होने के नाते आप बताइए कि इस बयान को आप किस तरीके से देखते हैं। दोनों पहलुओं में आपको जवाब देना होगा। अब जरा सुनिए दर्शकों, उन्होंने क्या जवाब दिया। योगी आदित्यनाथ लिखते हैं, कहते हैं कि हिंदू कोई मजहब संप्रदाय नहीं है, ये एक सांस्कृतिक शब्दावली है जो भारत के सभी नागरिक के लिए फिट बैठती है। उसकी सांस्कृतिक नागरिकता की दृष्टि से भारत को कोई व्यक्ति अगर हज करने को जाता है, भारत का किसी भी व्यक्ति अगर हज करने के लिए वो पहुंचता है तो इस्लाम या उसे मुसलमान के नाम से नहीं जाना जाता है। वहां पर जो व्यक्ति हज करने जाता है दूर विदेशों में, वहां उसको हिंदू के नाम से जाना जाता है। उसका संबोधन किस नाम से होता है? हिंदू नाम से होता है। तो उस वक्त तो किसी को परेशानी नहीं होती है। जब हज करने वाला व्यक्ति हिंदू कहला सकता है तो हम हिंदू को एक मजहब से जोड़कर क्यों देख रहे हैं? हिंदू एक सांस्कृतिक शब्दावली है जो भारत को रिप्रेजेंट करती है। ये कहा है उत्तर प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ ने। अब आपको बताते हैं दर्शकों कि आगे में उनसे कई सवाल दागे गए तो उस पर योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि भारत का हर नागरिक हिंदू है, तो हिंदू राष्ट्र बनाने की बात किसी भी तरीके से गलत नहीं है, क्योंकि ये कोई जाति सूचक शब्दावली नहीं है, ये एक सांप्रदायिक सांस्कृतिक शब्दावली है, ये एक सांस्कृतिक शब्दावली है। इसके साथ ही आपको बता दें, ये आगे योगी आदित्यनाथ कहते हैं कि ये हमारी सांस्कृतिक एकता को जोड़ने वाला शब्द है जो हिमालय से समुद्र तक विस्तृत भूभाग तक हर नागरिक को जोड़ती है।
तो ये बात किसी भी तरीके से गलत नहीं है। इसके साथ ही आपको बता दें कि अगर लोग उसे मजहब से जोड़ रहे हैं, अगर लोग उन्हें मजहब से भुनाने की कोशिश कर रहे हैं, योगी आदित्यनाथ ने कहा, तो ये सरासर गलत है। अब आगे सुनिए, एक सवाल और दागा जाता है योगी आदित्यनाथ पर। कहा जाता है कि एक शो के दौरान जब हिंदू राष्ट्र की बात Amit Shah से की जाती है, उस पर उनसे सवाल पूछा जाता है, तो Amit Shah ने जवाब दिया था, भारत का एक ही धर्म क्या है? संविधान। मतलब कोई धर्म नहीं है भारत के अंदर, भारत के अंदर एक ही धर्म है, वो है संविधान का धर्म। इसका मतलब Amit Shah का मतलब साफ था दर्शकों कि संविधान के तहत हर नागरिक को चलना पड़ेगा भारत के अंदर विविधता को देखते हुए, और यही वजह है कि भारत के अंदर संविधान को सर्वोपरि माना जाता है। अब इस पर योगी आदित्यनाथ ने क्या कहा, जरा वो भी सुन लीजिए आप। योगी आदित्यनाथ कहते हैं पत्रकार से बातचीत करने के दौरान कि संविधान कहीं ना कहीं भारत के अंदर सर्वोपरि है, लेकिन एक बार फिर से मैं कहूंगा कि हिंदू को मजहब से जोड़ना, हिंदू को किसी जाति सूचक से जोड़ना, हिंदू को किसी धर्म से जोड़ना, ये गलत है। और हिंदू राष्ट्र के सकल भविष्य के लिए हम कहीं ना कहीं अग्रसर हैं और ये पहले से ही हिंदू राष्ट्र था। अब उनसे अंतिम सवाल पूछा जाता है कि तो क्या ये माने हम कि जब ये हिंदू राष्ट्र था तो इसको फिर से बनाने के लिए कोशिश क्यों की जा रही है? क्यों एक कहीं ना कहीं जनता के मन में यह सवाल उठाया जा रहा है कि भारत हिंदू राष्ट्र बनने वाला है? तो इस पर भी योगी आदित्यनाथ ने पत्रकार से बातचीत करते हुए यही कहा कि हिंदू राष्ट्र है, इसमें कोई संदेह नहीं है, भारत का हर नागरिक हिंदू है। आपको बता दें दर्शकों कि आपने भी देखा होगा किस तरीके से bageshwar dham के जो पंडित हैं धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने हिंदू राष्ट्र बनाने की बात की है। कई जगह पर इसको लेकर यज्ञ का आयोजन किया जा रहा है और ये सब हो रहा है पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के बयान पर, उनके नेतृत्व पर, जहां आपको बता दें कि यह भी देखा जा रहा है कि उनके दरबार में बड़े-बड़े राजनेता नतमस्तक होते नजर आ रहे हैं। और वहीं हाल ही में आपने देखा होगा किस तरीके से विवादों से जमकर वो घिरे हैं। विवाद घिरने के बाद उन्होंने कहा है कि अगर मैं हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए मर भी जाऊं तो मुझे कोई गम नहीं है, मैं सोचूंगा कि ये मैंने समाज के लिए अच्छा काम किया है। आपको बता दें कि bageshwar dham के प्रमुख का यह भी कहना है हिंदू राष्ट्र बनाने को लेकर कवायद तेज करने की कोशिश कर रहे हैं, जहां वो कहते हैं कि ऐसी भारत में संकल्पना, ऐसा ध्येय रखा जाता है, इसलिए भारत हिंदू राष्ट्र था और रहेगा। जो लोग हिंसा के पुजारी हैं उनको हमारी इस बात से बहुत फर्क पड़ा होगा, लेकिन अगर उन्हें ये लगता है तो वो अपना मेंटल चेकअप कराएं। आपको बता दें कि सनातन को लेकर हमेशा ही वो सशक्त दिखाई दे रहे हैं।
लेकिन अब बात विवाद इस बात पर हो रहा है कि हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए वो कोशिश क्यों कर रहे हैं। भारत में विविधता है, भारत में हर जाति के लोग बहुत ही शांति भावना से रहते हैं। तो विरोधियों का कहना है, विपक्षियों का कहना है कि हिंदू राष्ट्र बनाने की जो मांग है धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का, वो गलत है और इस्लाम के लोग ही नहीं बल्कि पूरे भारत में इसका विरोध किया जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि अब उत्तर प्रदेश के मुखिया ने जिस तरीके से जवाब दिया है इसको लेकर कि सांप्रदायिक कोई भी ये शब्द नहीं है, ये सांस्कृतिक शब्दावली है और भारत का हर एक व्यक्ति जो है, हर एक नागरिक जो है वो हिंदू है। अगर कोई हज करने जाता है तो उसे हिंदू के नाम से संबोधित किया जाता है। आपको बता दें कि लगातार अब इस्लाम को लेकर भी वो प्रतिक्रिया दे रहे हैं और कह रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना जो है बागेश्वर पीठाधीश्वर का, वो जल्द ही पूरा होगा। इसके साथ ही आपको बता दें कि लोकप्रियता की बात करें दर्शकों तो धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की लोकप्रियता दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, जहां पर उनको घेरने के लिए पार्टियां तैयार हो गई है। चाहे हम Congress की बात करें, आम आदमी पार्टी की बात करें, आपको बता दें कि इस मामले पर भी केंद्र सरकार को घेरा जा रहा है कि अगर वो इस तरह की बातें करते हैं तो उनका विरोध क्यों नहीं किया जाता है। वो ऐसी बात हिंदुस्तान के अंदर होकर ना कहें कि हिंदुस्तान को एक हिंदू राष्ट्र बनाना है। अब आपको बता दें जिस तरीके से बुलडोजर बाबा यानी कि योगी आदित्यनाथ का जवाब आया है इस पर, इस पर भी राजनीति हो रही है, जहां पर कुछ लोग उनका समर्थन कर रहे हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि अगर ये हिंदू राष्ट्र ही था तो हिंदू राष्ट्र बनाने की कवायद क्यों तेज हो रही है। फिलहाल आपकी जो भी राय है, एक तरफ उनका बयान कि हिंदू राष्ट्र बनाना है और एक तरफ योगी आदित्यनाथ के बयान को आप किस तरीके से देख रहे हैं कि हिंदू एक सांस्कृतिक शब्दावली है, सांस्कृतिक शब्दावली, इसको किस तरीके से देख रहे हैं आप कमेंट सेक्शन में हमें बताइए। फिलहाल आपका बहुत ही धन्यवाद The News से हमेशा जुड़ने के लिए।